Hello everyone, welcome to back Ved nursing classes. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं AIIMS Bhopal, तो उसकी जो 2018 में पेपर हुई है उस पेपर को हम आज सॉल्व करने वाले हैं ऑफिशियल आंसर की को। पार्ट फर्स्ट में आपका जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड दिया हुआ है, आपका कंप्यूटर से रिलेटेड है क्वेश्चन। तो सारे क्वेश्चन 20 क्वेश्चन जो होते हैं आपका आउट ऑफ the nursing से रहता है, वो क्वेश्चन को हम सॉल्व नहीं करेंगे। इसमें आपका 80 क्वेश्चन को हम आज सॉल्व करने वाले हैं। इन 20 क्वेश्चन के बारे में मैंने ये डिस्कस कर चुकी हूँ पहले ही वीडियो में कि आपका एक ही वीडियो में पूरा आपको जितने भी क्वेश्चन बनेंगे 100 या 200 क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन को सॉल्व करवाया जाएगा। ये आपको, क्योंकि इसमें देखिए थोड़ा सा विजिबिलिटी में प्रॉब्लम है, ये हमें क्या मतलब इसको आपको डायरेक्ट कन्वर्ट करना पड़ेगा, then आपको तभी इसमें आपको शो होगा सही तरीके से। तो ये सारे क्वेश्चन जो एक ही पीडीएफ में रहेगा, एक ही पीडीएफ में एक ही वीडियो में, तो आपके लिए थोड़ा इजी हो जाएंगी पढ़ने के लिए भी, क्योंकि एक साथ रहेगा तो अलग अलग है। और यदि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन डेली मिल पाए। AIIMS से रिलेटेड, AIIMS NORCET से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन अपलोड की जा रही हैं, अभी जितने पेपर है मेरे पास, डेली मैं एक पेपर को सॉल्व करने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। साथ में आपका स्किल बेस्ड क्वेश्चन मैं कुछ दिनों में आपका अपलोड करना स्टार्ट करूंगी, इमेज बेस्ड क्वेश्चन स्टार्ट करूंगी, क्योंकि आपका NORCET में इमेज बेस्ड से भी क्वेश्चन आएंगे। तो ये सारे हैं। और टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिएगा आप। मैं पहले ही बोल चुकी हूँ, प्रॉमिस कर चुकी हूँ कि जितने मैं इसमें चैनल पे अपलोड कर रही हूँ सारे के सारे पीडीएफ आपको अवेलेबल करवाई जाएंगी आपको टेलीग्राम चैनल पे। और मेरे इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लीजिएगा, वहां भी आपको वन क्वेश्चन डेली उसमें मतलब अपलोड की जा रही है, पुट आउट की जा रही है, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, तो उसमें भी आप फॉलो कर लीजिएगा इंस्टाग्राम पे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। ये 20 क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं, सारे के सारे क्वेश्चन है, 20 तक क्वेश्चन दिया हुआ रहता है, 20 नंबर का, जो आउट ऑफ नर्सिंग होती है, नर्सिंग सब्जेक्ट से अलग है आपका। देखिए पार्ट सेकेंड यहाँ से है, पार्ट सेकेंड यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप, पार्ट सेकेंड ये है आपका पार्ट सेकेंड, जो कि यहाँ से हम सॉल्व करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन जो है आपके पास शो हो रहा है स्क्रीन पर, उसका आंसर भी शो हो रहे हैं। Body temperature in neonates is regulated mainly by. Body temperature की बात किया किसका, न्यूनेट में रेगुलेटेड मेनली, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका शो हो गया इसमें फर्स्ट में ही। तो देखिए ब्राउन एडिपोज टिश्यू राइट हुआ इसका आंसर। सेकेंड नंबर क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं हम। A mortality indicator among the following.
Mortality indicator among the following, तो किसमें होगा? Disability rate, prevalence rate, incidence rate या फिर आपका लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ। किसका? एट बर्थ लाइफ उसका देखा जाता है कि बर्थ के दौरान कितने मतलब आपके पास लाइफ है, जीवित है बच्चे। तो मोर्टेलिटी इंडिकेटर्स दिया गया है, तो राइट आंसर आपका यही होगा, 4 ऑप्शंस इसमें राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, clinical death is also known as, clinical death is also known as, also का मतलब भी है, तो यहाँ पे क्लिनिकल डेथ हम किसे ब्रेन डेथ को भी कहा जा सकता है। तो आपका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा, brain death. Next number question है, देखिए आपका ऑफिशियल आंसर की है डियर, इसमें सारा आंसर भी शो हो जाते हैं इसमें, और आपको बस फास्ट मैं इसको सॉल्व कर दूंगी। चौथा में देखिए 4 नंबर जो है, the type of play देखिएगा exhibited by toddler where the play by themselves in the presence of other children is called, other children is called. Problem आएंगी डियर, तो प्लीज क्वालिटी अपना मोबाइल में बढ़ा लीजिएगा थोड़ा, शायद 700 से पार ही रखिएगा ज्यादा, तभी आपको अच्छे से विजिबिलिटी होंगी। तो यहाँ पे the type of play exhibited by toddler where the play by themselves in the presence of other childhood children is called, तो क्या होगा? Parallel play. कौन सा होगा? पैरेलल प्ले, क्योंकि यहाँ पे टाइप ऑफ प्ले की बात की एग्जिबिटेड इन बाय टोडलर में, बाय टोडलर में, ठीक है, तो टोडलर के लिए पैरेलल प्ले होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 5 नंबर में जो है आपका 5 upper airway illness that result from swelling of the epiglottis and larynx is broadly called, is broadly called. क्या एपिग्लोटाइटिस है और आपका क्या अपर एयरवे में क्या हो रहा है? इलनेस that result, जब रिजल्ट देखा जा रहा है तो फ्रॉम क्या मिल रहा है वहां से स्वेलिंग है, एपिग्लोटाइटिस है and larynx is broadly called, broadly called that is called क्या कहलाएगा? आप आंसर भी शो हो रहा है आपके पास क्रूप, क्या होगा? क्रूप। तो राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट आया। नेक्स्ट है 6 नंबर क्वेश्चन है आपके पास, nursing care that is based on identifying and meeting the need of patient is called, need of patient is called. यहाँ पे क्या nursing care that is based on identifying, किसके आधार पे आप आइडेंटिफाई करेंगे meeting the needs of your patient that is called the client orientation, किससे? क्लाइंट की ओरिएंटेशन से। तो राइट आंसर आपका क्या हुआ? ऑप्शन फर्स्ट ही आएगा। नेक्स्ट है normal range of sodium in blood, हमारे ब्लड में सोडियम की मात्रा कितनी होंगी, नॉर्मल रेंज पूछा गया डियर, नॉर्मल रेंज पूछा गया। सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, ये सबसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस को आपको बहुत अच्छे तरीके से देख लेना है कि बिलो कितना होगा, नॉर्मल कितना होगा, एवरेज रहेगा, ज्यादा रहेगा, कितना आएगा, तो ये सारे उसमें पूछा जाता है रेंजेज। तो यहाँ पे देखिए नॉर्मल रेंज पूछा है आपका सोडियम लेवल का हमारे ब्लड में कितना होगा, तो वो 135 से लेकर 145 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर आएगा। तो राइट आंसर इसमें आपका ऑप्शन बी आएगा, second is correct answer. Next है 8 नंबर क्वेश्चन आपका दिया गया है, skilled personnel who provide follow up visit post discharge, post Discharge to a patient home for the delivery of nursing services, of nursing services are called. तो यहाँ पे देखिए skill personnel who provide किए, personnel who provide follow up visitor, जो विजिट में जाती है फॉलो अप के लिए, पोस्ट डिस्चार्ज, डिस्चार्ज के बाद to a patient home for the delivery of nursing services that is called क्या होगा, होम हेल्थ केयर नर्स। क्या करेंगी नर्स, क्या कर रही है, घर में जाके फैसिलिटी दे रही है, प्रोवाइड कर रही है सुविधाएं डिस्चार्ज के बाद। तो राइट आंसर ऑप्शन सेकेंड आया। नेक्स्ट 9 नंबर क्वेश्चन आपके पास है, the behaviour of your diabetic person who eats sweets regularly is an indication of, is an indication of. यहाँ पे क्या बिहेवियर ऑफ डायबिटिक पर्सन, किसका बिहेवियर देखा जा रहा है, डायबिटिक पर्सन का, शुगर पेशेंट है उसका, who eats sweets regularly in an indication of, तो क्या होगा, उसको क्या करना है, क्या करना होगा, डिनाई करना होगा उसको, मतलब रेगुलर नहीं ले सकता स्वीट्स, तो स्वीट्स को क्या करना है, मिठाई को क्या करना है, उसको लगातार नहीं लेना है, उसको डिनाई करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। 10 number question, skin turgor test is used to assess, use to assess. Skin turgor test जो करेंगे इसके लिए क्या असेस करते हैं, तो हाइड्रेशन स्टेटस देखा जाता है उसमें। जब स्किन टर्गर टेस्ट की जाती है तो हाइड्रेशन, बॉडी में कितना पानी की मात्रा है, डिहाइड्रेशन है कि क्या, हाइड्रेशन स्टेटस देखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन 11 नंबर है यहाँ पे देखिएगा, laboratory test for pregnancy are based on the detection of hormone, based on the detection of the hormone. Laboratory test में जो प्रेगनेंसी किसके लिए, प्रेगनेंसी के लिए किसके बेस्ड पे, किसके आधार पे डिटेक्ट किया जाएगा हार्मोन को, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग के लिए या फिर प्रोजेस्ट्रोन के लिए या फिर HCG या फिर लुटेनाइजिंग। तो राइट आंसर आपका आएगा human chorionic gonadotropin, gonadotropin, right answer HCG, HCG hormone ही होगा राइट आंसर 3। नेक्स्ट है 12 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने यहाँ पे, the guidelines recommended by the Centre for Disease Control in 1987 which were update in 1988, which were वहां पे क्या किया था, अपडेट कब किया था, 1988 में। तो prevent the transmission of AIDS, कैसे वो एड्स को रोका जा सकता था, that is called क्या होगा, यूनिवर्सल प्रिकॉशंस कहलाएगा। क्या कहलाएगा, यूनिवर्सल प्रिकॉशंस, क्योंकि guidelines recommended by the Centre for Disease Control, Centre for Disease यानी कि CFDC इन 1987 में उसको जब अपडेट किया गया 1988 में, तो इसको किसको प्रिवेंट करने के लिए, जो कि एड्स ना फैले उसके लिए क्या करना होगा, क्या रिकमेंडेड किया गया गाइडलाइंस के तहत, तो universal precautions. Option first is correct answer. Next question है 13 number question, the distance from the lower border of the pubic symphysis to और सैक्रल देखिएगा promontory is called, promontory is called, यहाँ पे distance from the lower border, lower border of the pubic symphysis is to sacral तक, is to sacral promontory that is called क्या कहलाएगा, किससे दूरियां है आपका symphysis pubic, pubic symphysis to कहाँ पे sacral promontory, promontory that is called क्या होगा, देखिए यहाँ पे डायगोनल कंजुगेट, क्या होगा, diagonal conjugate. Option first is correct answer. Next है 14 नंबर क्वेश्चन है, which among the following represents the most common type of accident found in case of toddler, found in case of toddler. क्योंकि टोडलर के लिए पूछा गया डियर, यदि चाइल्ड के लिए पूछेगा तो फॉलिंग होता है, फॉल होता है बच्चे के लिए। यहाँ पे टोडलर के लिए जो 3 साल के बच्चे के लिए, 3 साल तक के बच्चे के लिए पूछा गया है, तो इसके लिए सबसे ज्यादा क्या होगा, सबसे ज्यादा क्या होगा, कौन सा होगा। आपको ऑप्शंस भी शो हो रहे हैं, इससे क्वेश्चन आते हैं डियर, इससे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है बच्चे से रिलेटेड, कितना साल में क्या होगा। तो राइट आंसर इसमें क्या आएगा आपका, ऑप्शन बर्न्स आएगा। Option third is correct answer, third is correct answer. Next है 15 नंबर में, a woman who has given birth 5 times और more is called, more is called. जैसे woman who has give birth, birth मतलब हो रहा है उनका, गिव बर्थ 5 टाइम्स। सोचिए फीमेल है जिनका 5 टाइम उसका बेबी हुआ, 5 तो या फिर उससे ज्यादा हुआ तो क्या कहलाएगा, तो ग्रैंड मल्टीपैरा कहलाएगा। देखिए नलीपैरा, ग्रैंड मल्टीपैरा, मल्टीपैरा और प्राइमी पैरा। तो यहाँ पे 5 से ज्यादा या फिर 5 हो रहा तो उसको ग्रैंड मल्टीपैरा कहेंगे। यदि 1 से ज्यादा तो मल्टीपैरा, प्राइमी पैरा तो आप जान ही रहे हैं कि आपका फर्स्ट ये क्या है, फर्स्ट ग्रेविडा आई है तो प्राइमी पैरा होगा, ये प्राइमी पैरा होगा। और नली पैरा आपका बच गया। इसका मतलब क्या होता है कि ओमेन का जो फीमेल जो होता है फीमेल, ये क्या होता है इसमें animal that has never given birth, never given birth, ये इसमें मतलब वो प्रेग्नेंट होना इसमें पॉसिबिलिटी नहीं है, तो ये आपका नली पैरा होगा, नली पैरा होगा, ये नेवर बोर्न ए चाइल्ड, ठीक है ना, नली पैरा में। बाद ग्रैंड मल्टी पैरा में जब 5 या 5 से ज्यादा रहा, मल्टी पैरा में 1 से ज्यादा है और प्राइमरी पैरा में 1 ही है, फर्स्ट डिलीवरी होना है, फर्स्ट टाइम आपके पास आई है डिलीवरी के लिए। नेक्स्ट है 16 नंबर क्वेश्चन है, which of the following is, देखिएगा retroperitoneal structure, retroperitoneal structure, retro निम्नलिखित में से कौन सा रेट्रोपेरिटोनियल स्ट्रक्चर से रिलेटेड है, तो राइट आंसर आपका क्या होगा, ऑप्शन थर्ड आएगा, किडनी। ऑप्शन क्या आएगा, थर्ड। क्या पूछा, रेट्रोपेरिटोनियल, पेरिटोनियल स्ट्रक्चर, तो राइट आंसर क्या हुआ आपका, option third, kidney.
नेक्स्ट आपका an ideal nursing care plan for या patient must be. An ideal nursing care plan क्या होगा? नर्सिंग केयर प्लान किसके लिए? पेशेंट के लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्या होना चाहिए? कॉम्प्लेक्स, इंडिविजुअलाइज, यहाँ पे देखिएगा इंडिविजुअलाइज्ड या फिर रीजनेबल या फिर लिस्ट एक्सपेंसिव। तो राइट आंसर आपका इंडिविजुअल ही होगा, individualised. Option second is correct answer. Next है 18 नंबर क्वेश्चन। 18 नंबर में है आपका root value for knee jerk reflex are. Knee jerk reflex are, option first में देखिए S3 and S4, S3 and L4, S1 and S2, L1 and L2। Root value पूछा है किसका? फॉर नी जर्क रिफ्लेक्स के लिए। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा इसका? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा है डियर। इसमें आपका राइट आंसर जो शो हो रहे हैं L3 और L4 है, L3 और L4 है। नेक्स्ट है 19 नंबर में, the entire transitional phase between sexual maturity and menopause that is called. क्या कहलाएगा? एंटायर ट्रांजिशनल फेज बिटवीन किसका? बिटवीन किसके बीच में? Sexual maturity and menopause. Sexual maturity and menopause. Menopause क्या है? एब्सेंस ऑफ ब्लीडिंग, हमेशा के लिए जो होगा एब्सेंट हो जाएगी मेंस्ट्रुअल साइकिल, तो मेनोपॉज कहलाता है। तो इसके बीच में sexual maturity and menopause that is called क्या कहलाता है? क्लाइमेक्टेरिक कहलाता है। क्या क्लाइमेक्टेरिक कहलाएगा? ऑप्शन सी क्या होगा? राइट आंसर फर्स्ट होगा। कौन सा होगा? राइट आंसर आपका फर्स्ट आएगा। Option first is correct answer. Then उसके बाद क्या है आपका? प्यूबर्टी है। प्यूबर्टी में क्या होता है? प्यूबर्टी में आपका कि जो चाइल्ड बॉडी चेंजिंग होता है, क्या होता है? चेंजिंग हो जाता है and become physically like that of adults. ये क्या हो जाता है उसके बाद? अडल्ट्स की तरफ वो बढ़ने लगता है, तो चेंजिंग होने लगेगा प्यूबर्टी में। मेनार्की में तो आपका क्या है? फर्स्ट टाइम जो पीरियड्स होंगे तो क्या कहलाएगा आपका? मेनार्की। और नीचे क्या है आपका? थेलार्की। थेलार्की भी बहुत बार क्वेश्चन आया डियर, बहुत बार इससे रिलेटेड क्वेश्चन आए थेलार्की से रिलेटेड। ये जो होता है थेलार्की जो होता है अल्सो नॉन एज क्या कहते हैं इसको हम? ब्रेस्ट बडिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्रेस्ट बडिंग कहते हैं, जिसको हम लोग और one feet of secondary breast development, second time जो ब्रेस्ट डेवलपमेंट या फिर representing the beginning of pubertal development. इसमें क्या होता है? प्यूबर्टी डेवलप करने लगता है, थेलार्की कहलाएगा ये आपका। तो चार का चारों जो है आपको बता दिया गया इसमें। तो जो आपको यहाँ पे पूछा था sexual maturity and menopause related पूछा था, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन क्लाइमेक्टेरिक हुआ। प्यूबर्टी में देखा कि इसमें चेंजेस होगा, चाइल्ड से चेंजेस, बॉडी चेंजेस, इसमें डेवलपमेंट होंगी। Then उसके बाद मेनार्की में first time periods that is called आपका। Then thelarche में भी क्या है, ब्रेस्ट डेवलपमेंट हो रहा है इसमें, जो कि नॉन एज ब्रेस्ट बडिंग भी बोल सकते हैं हम लोग, आल्सो नॉन एज, या फिर इसमें क्या होता है सेकेंडरी ब्रेस्ट डेवलपमेंट। तो और 19 का हो गया कंप्लीट। 20 नंबर जो है आपका the functional component of abducens nerve, क्या है एबड्यूसेंस नर्व, ये फंक्शनल कंपोनेंट पूछा एबड्यूसेंस नर्व का कौन सी घटक होगा जो कार्य करेगा, तो जनरल सोमैटिक क्या होगा, efferent, general somatic efferent right answer आएगा। नेक्स्ट 21 में है आपका the visual examination of, देखिएगा the visual examination of the cervix and vagina, क्या है सर्विक्स एंड वेजिना, तो इसमें देखिएगा cervix and vagina by a special instrument that is called, by a special instrument that is called, तो इसमें आपका राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर क्या होगा, तो राइट आंसर इसमें जो हुआ देखिएगा कोल्पोस्कोपी। कोल्पोस्कोपी ये क्या हो रहा है, क्योंकि एग्जामिन किसको किया जा रहा है, cervix and vagina by a special instrument से, तो इसको क्या कहेंगे हम लोग, कोल्पोस्कोपी कहेंगे। तो राइट आंसर ये आया। लैप्रोस्कोपी से आप क्या करते हैं, इसमें जो सर्जिकल प्रोसीजर होती है फाइबर ऑप्टिक इंस्ट्रूमेंट्स होता है inserted through the abdominal wall, then उसके बाद organ in abdomen and permit a small scale surgery, इसमें स्मॉल एक छोटा सा सर्जरी की जाती है, ये आपका लैप्रोस्कोपी से। ये क्या होता है, ये सर्जरी, इसको क्या किया जाता है, सर्जरी, सर्जिकल प्रोसीजर। Then उसके बाद हिस्टेक्टोमी में क्या होता है, रिमूव कर दिया जाता है किसको, यूट्रस को। Then उसके बाद आपका लास्ट में एक और क्या बच गया, साल, देखिएगा साल्पिंजोस्कोपी। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में 3-4 बार आया डियर, 3-4 बार आया है ये आपका साल्पिंजोस्कोपी से। साल्पिंजोस्कोपी से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको मान लीजिए आप, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ है। तो इसमें देखिएगा ये क्या होता है, एंडोस्कोपिक टेक्निक होता है, then allow the direct visualization of tubal mucosa में क्या किया जाता है, ये डायरेक्ट देखने में सुविधाएं होती है, विजुअलिटी अच्छे से होती है ट्यूबल म्यूकोसा को देखने के लिए आपका, तो डायरेक्ट इसमें ये टेक्निकल है साल्पिंजोस्कोपी। तो ये जो होता है विजुअलिटी में सुविधा होती है देखने में, ठीक है। और लैप्रोस्कोपी देखे सर्जिकल प्रोसीजर, हिस्टेक्टोमी में देखा कि रिमूव कर दी जाती है यूट्रस को, देना आपका क्लोज, यहाँ पे कोल्पोस्कोपी से क्या हो रहा है कि सर्विक्स और वेजिना का स्पेशल इंस्ट्रूमेंट से विजुअल हो जा रहा है, देखा जा रहा है, ठीक है ना। इसमें भी वही चीजें हैं कि जो एंडोस्कोपिक होगा टेक्निक जो होती है अलाउ करता है डायरेक्ट, अलाउ क्या करता है डायरेक्ट विजुअलाइजेशन ऑफ the किसके लिए, ट्यूबल म्यूकोसा का। तो राइट आंसर इसमें ऑप्शन थर्ड हुआ।
Next आएगा डियर 22 नंबर में, which of the following is not या precaution to be taken in case of patient with या सेंट्रल आईवी लाइन, with या सेंट्रल आईवी लाइन। यहाँ पे नॉट या प्रिकॉशंस, not या precaution to be taken in case of patients with या सेंट्रल आईवी लाइन। तो इसमें क्या होगा, changing the line every day, changing the line every day. यहाँ पे क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रिकॉशंस ये कि पेशेंट्स विथ या सेंट्रल आईवी लाइन जो होगा नहीं आएगा। तो देखिए स्किन एंटीसेप्सिस होगा, ऑप्टिमल साइट सिलेक्शन होगा, हैंड हाइजीनिंग हो सकती है, लेकिन नॉट पूछा कौन सा इसमें प्रिकॉशंस में नहीं है, तो राइट आंसर इसमें changing the line every day, option first इसमें नहीं आएगा, option first is correct answer. Next 23 number है क्वालिटी एंड देखिएगा quantity of an individual interpersonal ties and extent of involvement with the community is known as, with the किसके साथ में, कम्युनिटी के साथ में क्वालिटी और क्वांटिटी का इंडिविजुअल एंड आपका इंटरपर्सनल रिलेशंस वो आपका कम्युनिटी लेवल पे समाज में, तो राइट आंसर ये होगा सोशल डायमेंशन ऑफ हेल्थ, क्योंकि सोसाइटी से बात की जा रहा है डियर, तो राइट आंसर आपका सोशल ही होगा, तो ऑप्शन सेकेंड आएगा इसमें राइट आंसर। नेक्स्ट 24 नंबर जो है, a method of data interpretation among the following is, method पूछा है किसके लिए, डाटा इंटरप्रिटेशन के लिए। देखिए आपका administration and management very very important, इस एग्जाम में क्वेश्चन आपका 5 से 10 क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। NORCET में आपका स्किल बेस्ड क्वेश्चन आएंगे 10 to 15 marks का, इमेज बेस्ड क्वेश्चन कुछ आएंगे 5 से 10, तो ये सारे को आपको अच्छे से कवर करके जाना है। यहाँ पे देखिएगा method of data interpretation among the following, right answer इसमें क्या हुआ, प्रायोरिटाइजेशन, प्रायोरिटाइजेशन मतलब प्रायोरिटी, ठीक है ना। ये डाटा को इंटरप्रिटेशन से करने से पहले आपको प्रायोरिटी क्या करना होगा, सब चीज प्लान करना होता है, तो option third is correct answer. Next है the concept of self actualization and या 15 basic personality characteristics were described by, किनके द्वारा डिस्क्राइब किया गया था, मास्लो थ्योरी। यहाँ पे क्या है, the concept of self actualization, the concept of self actualization and the 15 basic personality characteristics दिए थे इन्होंने, 15 बेसिक पर्सनालिटी कैरेक्टरिस्टिक्स दिए थे, तो ये कौन दिए थे, Maslow, Maslow, right answer option first हुआ। नेक्स्ट 26 नंबर है, from the following the defined form of CSSM, very very important question dear और वेरी सिंपल क्वेश्चन। देखिए आप लोग को इससे ये पता चल जाएगा कि NORCET में भी देखिए बहुत टफ क्वेश्चन नहीं पूछता है, थोड़ा सा मेहनत करेंगे, जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर है सभी AIIMS का यदि एक बार आप देख लेंगे आपको उससे आइडिया हो जाएगी, उससे आइडिया हो जाएगा। टाइम निकाल के थोड़ा सा आप लोग जरूर वॉच करें वीडियो को, जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को अपलोड की जा रही हैं। तो यहाँ पे देखिए CSSM का डिफाइन पूछा है, फुल फॉर्म पूछा है, तो child survival and safe motherhood, child survival and safe motherhood. Next question है is an isotonic solution. देखिए देयर आपका आइसोटोनिक, हाइपरटोनिक, इससे रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन आ जाता है, इसको आप अच्छे से कवर करके जाइएगा। Is an isotonic solution among the following, तो क्या होगा, आरएल होगा, इसमें क्या आएगा, आरएल आएगा, आरएल होगा आइसोटोनिक के अंदर। नेक्स्ट है आपका 28 नंबर में red blood cells are synthesized in the embryonic life in the embryonic life पूछा है, इन the किसमें होगा, किसमें, तो योक सैक में, किसमें, योक सैक में, क्योंकि रेड ब्लड सेल आरबीसी की बात क्या है, वो भी सिंथेसाइज हो रहा है and embryonic life in the yolk sac, in the yolk sac. Next है 29 number, slow infusion of isotonic, slow infusion of isotonic fluid into subcutaneous tissue that is called, into subcutaneous tissue that is called, तो राइट आंसर आपका होगा हाइपोडर्मोक्लाइसिस, हाइपोडर्मोक्लाइसिस राइट आंसर हुआ, option third is correct answer. इसमें क्या आया, क्योंकि यहाँ पे फ्लूइड इनटू क्या पूछा है, subcutaneous tissue that is called, that is called hypodermoclysis. तो ये इसमें राइट है। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस बार पूछा जा सकता है, इस बार पूछा जा सकता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर। इसमें क्या होता है, एंटेरो जो है आपका एंटेरोक्लाइसिस, एंटेरोक्लाइसिस क्या है आपका, ये इमेजिंग टेस्ट होता है किसके लिए, ऑफ the small intestine का, किसका, स्मॉल इंटेस्टाइन का एक अमेजिंग क्या होता है, टेस्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन का। सेकेंड में आपके पास है, सेकेंड में आपके पास है, देखिए सेकेंड में आपके पास क्या है, ये देखिएगा प्लामाफेरेसिस, प्लामाफेरेसिस है, इसमें प्लाज्मा थेरेपी की जाती है जिसको हम प्लाज्माफेरेसिस के नाम से भी जाना जाता है। ये मेडिकल साइंस की भाषा है, मेडिकल साइंस की भाषा है ये आपका, जिसमें प्लाज्मा थेरेपी की जाती है और इसको प्लाज्माफेरेसिस के नाम से जाना जाता है। और तीसरा में तो आपने देख लिया कि इसमें क्या है आपका subcutaneous tissue that is called आपका हाइपोडर्मोक्लाइसिस है। और डायलिसिस में देख रहे हैं कि अब किडनी वगैरह में प्रॉब्लम आएगी तो क्या होगा, लास्ट स्टेज में डायलिसिस करने की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 30 नंबर क्वेश्चन है आपका, the term nosocomial infection is used to refer to. अभी तक मैंने इतनी सारे पेपर सॉल्व किए हुए, ये क्वेश्चन सभी पेपर में आए हुए हैं, सभी पेपर में आए हुए हैं।
तो इसमें देखिए राइट आंसर क्या होगा, क्योंकि term nosocomial infection is to refer to, the right answer hospital acquired infection, hospital acquired infection. Next question है the correct order of response to a stress is, the correct order of response to a stress is, the right answer इसमें देखिएगा ऑप्शन 4 होगा, alarm reactions, resistance and actuations. क्योंकि करेक्ट ऑर्डर पूछा किसके लिए, रिस्पॉन्स करने के लिए टू किसका, स्ट्रेस जिसको है, तो right answer alarm reactions, then resistance and actuations. Next है protein synthesis is a function of, protein synthesis is a function of, किसके कार्य करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस से, तो रफ एंडोप्लाज्मिक देखिएगा रेटिक्यूलम, रेटिक्यूलम। नेक्स्ट है 33 the phenomenon of देखिएगा Mittelschmerz indicates, Mittelschmerz indicates. Right answer इसमें देखिए ये क्वेश्चन भी आपका दो पेपर में मैंने देखा, मिटल यहाँ पे देखिए एस्किमेज इंडिकेट्स जो कर रहा है, तो इसमें राइट आंसर आपका ऑप्शन सेकेंड आया, ovulation, option second is correct answer. तो ये आपका राइट हुआ। Then उसके बाद फर्स्ट में आपका क्या इम्प्लांटेशन है, इसको क्या होता है, जो इम्प्लांटिंग जो होता है या फिर स्टेट ऑफ बीइंग इम्प्लांटेड किया जाता है, ठीक है ना। इम्प्लांटेशन ये आपका इम्प्लांटेशन जो ऑफ एलिन और आर्टिफिशियल हार्ट। Then इसका मेंस्ट्रुएशन है और फर्टिलाइजेशन, मेंस्ट्रुएशन वही periods, menstruation cycle, then fertilization. तो ये चारों चारों जो आपका पूछा गया था, जिसमें से मिटल एस्किमेज इंडिकेट्स पूछा था, जिसमें आपका क्या था, ये आपका ओवुलेशन आया, ओवुलेशन आया। तो राइट आंसर इसमें आपका सेकेंड आया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका autoclaving is an example of, autoclaving is an example of, autoclaving का एक बेस्ट एग्जांपल कौन सा होगा, तो क्या है मॉइस्ट हीट, क्या होगा मॉइस्ट हीट। नेक्स्ट है fall risk intervention do not include, fall risk intervention जो होगा चार ऑप्शन है जिसमें से एक नहीं ऑप्शन इसमें इंक्लूड नहीं आएगा, तो सेडेशन ऑफ या पेशेंट नहीं होगा, बाद बाकी सभी होगा, यूज ऑफ या night light, non slip footwear या यूज ऑफ रेस्ट्रेंस, ठीक है ना, एंड सेडेशन ऑफ पेशेंट इसमें नहीं आएगा फॉल रिस्क इंटरवेंशन की, क्योंकि जो फॉलिंग होगा गिरेगा, इससे कौन कौन से रिस्क होगा, इंटरवेंशन कौन कौन से आएगा, तो use of night light, then non slip footwear, use of restraints, sedation of या पेशेंट इसमें नहीं आएगा।
तो राइट आंसर आपका यही हुआ 4। नेक्स्ट है latent phase, alert line and action line are term used in the context of. Latent phase पूछा है, अलर्ट लाइन पूछा है और एक्शन लाइन पूछा है। अलर्ट लाइन और एक्शन लाइन, यदि अलर्ट में आपका रहता है तो आपको पता चल जाएगा कब हम, तो इसमें अलर्ट लाइन और एक्शन लाइन कहाँ भरते हैं, लेबर रूम में करते हैं। पार्टोग्राफ जब हम फिल करना स्टार्ट करते हैं तब, और पार्टोग्राफ को हम तभी स्टार्ट करते हैं फिल करना जब हमारा 4 सेंटीमीटर, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है कि पार्टोग्राफ हम कब स्टार्ट करेंगे, तो जब 4 सेंटीमीटर सर्वाइकल की डायलेटेशन होंगी उसके बाद ही आपको पार्टोग्राफ स्टार्ट करना है फिल करने। सॉरी। नेक्स्ट देखिए, इससे भी क्वेश्चन हमेशा सभी पेपर में आए हुए हैं कि the phenomenon 8 weeks of gestation where यहाँ पे pulsations are tell in the lateral tourniquet is called, lateral tourniquet is called Chadwick sign होगा, क्योंकि 8 वीक्स ऑफ गेस्टेशन है डियर। और Osiander sign, Goodell sign, Hegar sign, ये साइन से related very very important question है। ये समझिए, चारों जितनी भी साइन है आपका, सभी साइन को आपको एक बार देख लेना है। राइट आंसर इसमें जो हुआ 8 वीक्स ऑफ गेस्टेशन में Osiander sign, Osiander sign. Next 38, the most common site of hospital acquired infection is. Most common site पूछा है हॉस्पिटल एक्वायर्ड का, हॉस्पिटल एक्वायर्ड का।